Okay guys, so hello and welcome friends, welcome to GRS Technical. So video का टाइटल और थंबनेल देखने के बाद तो आप सभी समझ ही गए होंगे कि आज का ये जो वीडियो है वो किस लिए है। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के सामने बहुत ही ज़्यादा क्लोज़ होकर के अपना जो एक्सपीरियंस और जर्नी सब कुछ शेयर करने वाली हूँ covid19 का। सो प्लीज़ इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो हमारा पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आप, अगर आपको कभी कोविड हुआ है या आपके कोई फैमिली मेम्बर को कोविड हुआ है तो वो कैसे रिकवर हुए हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, ठीक है। तो स्टार्टिंग से मैं आपको बताती हूँ, शुरू से शुरू करती हूँ। I mean twenty six of September था, उस दिन सैटरडे था। उस तारीख को मेरे दादू का डेथ हो गया था, मेरे ग्रैंडफादर का डेथ हो गया था और हम सभी घर पे बहुत ही ज़्यादा उदास थे। उनको सिम्टम कुछ भी नहीं था, उनका कोविड के कारण एक्चुअली नहीं हुआ है डेथ, उनका हार्ट अटैक आ गया था तो उसी कारण से उनकी डेथ हो गई थी। देन ट्वेंटी सिक्स तारीख को उनकी डेथ हो गई और सारे रिचुअल्स को कंप्लीट करने के लिए हम सभी रिलेटिव्स को कॉल कर रहे थे, बता रहे थे कि उनकी डेथ हो गई है। तो जो भी मेरी बुआ और चाचा जी जो भी रहते हैं, मतलब आउट ऑफ स्टेशन, पटना के बाहर जो भी रहते हैं, वो सभी पटना में आने लगे धीरे धीरे। और पटना में आने के बाद बहुत सारे लोग मतलब फ़्लाइट से तुरंत आ रहे थे, उस तारीख को ही जल्दी से जल्दी पहुंचना चाह रहे थे क्योंकि हम लोग उस वक्त बहुत ही ज़्यादा अकेला फील कर रहे थे। अब किसी के घर में डेथ हो जाती है तो आप सभी जानते ही होंगे कि कितना ज़्यादा बुरा लगता है। सो हम लोग ऐसे ही बहुत ही ज़्यादा परेशान थे। तो धीरे धीरे जैसे जैसे लोग आने लगे तो अपने आप हम लोगों को लगा कि चलो ठीक है। उसके बाद काफ़ी सारी मेरी जो बुआ हैं, जो मेरे चाचा जी जो लोग हैं, वो लोग फ़्लाइट से आने लगे। तो फ़्लाइट में भी अगर आप चढ़ते हो तो बहुत ही ज़्यादा आपको सावधानी से चढ़ना चाहिए। तो वहीं पे कोई इन्फेक्टेड आदमी था, मैं श्योर होकर के नहीं बता रही हूँ, बट I जो मैं आप लोगों के सामने सोच रही हूँ, मुझे जो लग रहा है वो आप लोगों के सामने शेयर कर रही हूँ। तो वो धीरे जैसे जैसे लोग आने लगे, उसके बाद सारा जो भी रिचुअल्स था दस दिन में कंप्लीट हो गया। और जितने भी रिचुअल्स थे कंप्लीट होने के बाद हम लोगों को कुछ सिम्टम नज़र धीरे धीरे आने लगा, मतलब स्पेशली मुझे। अब हर एज ग्रुप के लिए अलग अलग सिम्टम हो सकता है, होता भी है, बट मेरे लिए जो सिम्टम रहा था वो मेरी एज के अकॉर्डिंग था। मैं अभी ट्वेंटी इयर्स की हूँ और मुझे जो सिम्टम नज़र आ रहा था वो था कि मैं बहुत ही ज़्यादा थकावट फ़ील करने लग रही थी। सीढ़ी चढ़ने में हम सभी को दो से चार सेकेंड के लिए हमारा जो सांस है वो चढ़ने लगता है, लेकिन हमारा मेरा जो था वो बारह से पंद्रह सेकंड के बाद भी, दो से चार मिनट के बाद भी मैं भारी भारी सांस लेते रहती थी और बहुत ही ज़्यादा मुझे थकावट फ़ील होता था।
टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा कम आने लगा था और मैं बहुत ही ज़्यादा घबरा गई थी। मेरे पेरेंट्स को, यानी कि मेरे मम्मी पापा को भी सिम्टम आ रहा था कि उन लोगों को फ़ीवर हो रहा था और मतलब रात को फ़ीवर आता था, दिन को बिल्कुल ठीक हो जाते थे दोनों। और उनको भी सांस लेने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी। मेरी मम्मी को एस्थमा का प्रॉब्लम है तो उसको कुछ ज़्यादा ही हो रहा था। आप सभी जैसा कि जानते ही होंगे कि एस्थमा का जो पेशेंट होता है उसको कुछ ज़्यादा ही अफेक्ट करता है लंग्स प्रॉब्लम। तो मेरी मम्मी को भी वही चीज़ प्रॉब्लम आ रही थी। तो फिर मेरी दादी जो हैं उनको आ रहा था कि मतलब उनको फ़ीवर आ रहा था और उनको मतलब सांस लेने में थोड़ी थोड़ी दिक्कत हो रही थी, लेकिन उनका जो ऑक्सीजन लेवल था वो बहुत ही ज़्यादा घट रहा था। तो और मेरे अंकल आंटी, मेरे जो चाचा चाची, मेरा कोई भाई नहीं है, मेरा कज़न ब्रदर है, तो मेरे जो चाचा का बेटा है वही मेरा है, भाई है। तो मेरे चाचा चाची को भी यही सिम्टम था। मेरे चाचा जी जो हैं उनको खांसी बहुत ही ज़्यादा होने लगी थी, खांसी थी उनका और फ़ीवर भी था और उनको सांस लेने में भी प्रॉब्लम आ रही थी। मेरी जो चाची हैं उनको केवल सर्दी थी और मेरा जो बड़ा वाला जो मेरा भाई है उसको कोई प्रॉब्लम नहीं था वो, और जो छोटा वाला भाई है उसको केवल फ़ीवर था। तो इतना जो लोग हैं उसके बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया। तो हुआ स्टार्टिंग में हम लोगों को सब धीरे धीरे सिम्टम नज़र आने लगा। तो एक दिन में मेरे पापा मेरी मम्मी दोनों योगा कर रहे थे और फिर उन लोगों ने मुझे बताया कि हम लोगों को सिम्टम नज़र आ रहा है कोरोना का और इसीलिए हम क्वारंटाइन हो रहे हैं। तो मैंने बताया कि ठीक है। तो वो आता है व्हाट्सएप पे बहुत सारा मैसेज कि कपूर महको, गुड़ खा लो, वो सब कुछ हम लोगों ने करके देखा, ठीक है। तो उसके बाद <laughs> आता है मैसेज दिस, तो उसके बाद हम सभी ने वो सब कुछ पापा मम्मी जब क्वारंटाइन हो गए तो उसके बाद फिर मुझे भी कुछ कुछ फील हो रहा था, तो मुझे लगा कि मैं भी, मुझे भी कोरोना हो गया है तो मैं भी क्वारंटाइन हो जाती हूँ। तो मैं अपने अलग वाले रूम में क्वारंटाइन हो गई। आफ्टर अ मॉर्निंग, यानी कि उस तारीख के बाद, उस वो तारीख था चार तारीख, चार अक्टूबर, येस चार अक्टूबर था जिस दिन पापा मम्मी क्वारंटाइन हुए थे और मैं अपने अलग रूम में क्वारंटाइन हुई थी। कन्फर्मली डेट नहीं बता मैं पा रही हूँ। तो क्वारंटाइन हम सभी हो गए। उसके बाद अगले तारीख को मम्मी पापा और मेरा कोरोना का टेस्ट था, ठीक है। क्योंकि मेरे दादू के डेथ के बाद मेरी दादी थोड़ी ऐसे वीक हो गई थी तो उतना लोग हम लोग नहीं मान पा रहे थे। तो पापा मम्मी मेरा, हम तीनों ने जब टेस्ट कराया, हम तीनों कोई का पॉजिटिव आ गया। जब हम तीनों कोई का पॉजिटिव आ गया तो मेरी जो बुआ लोग थी वो सारे रिचुअल्स करके वो अपने ससुराल चली गई थी, वो अपने घर चली गई थी पुणे में। तो उन लोगों ने वहाँ पे अपना टेस्ट उसी तारीख को करवाया था, तो उन लोगों का भी उनके पूरे फैमिली में पॉजिटिव आ गया था। मेरी बुआ फूफा जो मेरे भाई हैं, कज़न ब्रदर, बुआ का जो बेटा, उन सभी का पॉजिटिव आ गया था।
इधर मेरे चाचा चाची का भी पॉजिटिव आ गया था। अगले दिन वो लोग कराए थे हमारे टेस्ट कराने के बाद। दादी भी उसी दिन कराई थी। तो मेरा जो बड़ा वाला भाई है उसका कोरोना नेगेटिव आया था तो उसको हम लोग उसकी मौसी के घर पे भेज दिए थे। एंड आफ्टर that हम सभी लोगों ने बहुत ही ज़्यादा सोचा कि अब यहाँ पे बिहार में उतना कोई आपको फैसिलिटी नहीं मिलता है, जैसे कि बीएमसी आपको वहाँ से मुंबई में अगर आपको अगर होता है तो वहाँ से आपको ले कर के जाती है और आपका वहाँ पे प्रॉपर केयर किया जाता है। लेकिन वो फैसिलिटी यहाँ पे बिहार में बिल्कुल भी नहीं है और यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा लोग कैजुअली ले रहे हैं। मैं जो पॉइंट से बात कर रही हूँ बिल्कुल करेक्ट बात कर रही हूँ। उसके बाद हम लोगों ने सोचा कि यहाँ पे तो कोई मतलब कर नहीं पाएगा हमारे लिए तो हम लोगों को खुद स्ट्रॉन्ग रह के करना पड़ेगा। तो हम सभी ने विटामिन सी का जितना ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग किया। मेरे जो अंकल आंटी हैं, मेरे पापा मम्मी हैं, दादी जो हैं, उन सभी को हम लोगों ने एग खिलाया। क्योंकि मैं वेजिटेरियन हूँ, बाकी मेरे घर में सब लोग नॉन वेज खाते हैं but I don't like to be non vegetarian. So मेरे घर में सभी लोग खाएँ और उस अपना इम्यून सिस्टम बढ़ाने के लिए जितना ज़्यादा होता है आप विटामिन सी कंज्यूम करिए, फ्रेश वेजिटेबल्स खाइए, एप्पल खा सकते हैं, पपाया खा सकते हैं, फिर कीवी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है उस टाइम पे, पपाया इंपॉर्टेंट हो जाता है, ऑरेंजेस इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये सारी चीज़ें आपको उसमें खानी चाहिए। उसके बाद आ, हम लोग जो खा रहे थे, जो मेरा बेसिकली जो डाइट था वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो फिर हम लोग दवा में अब हम लोग सोच रहे थे कि अब यहाँ पे कोई दवा देने के लिए तो हमारे लिए है नहीं, तो दवा हम कैसे लें। तो मेरे जो मामा थे वो हमें गेट के बाहर से ही मेडिसिन प्रोवाइड करके जाते थे और जो भी फ्रूट्स वगैरह होता था गेट के बाहर से दे करके जाते थे। तो जो भी मतलब मेडिसिन्स होता था वो सब हम लोगों को कॉल पर व्हाट्सएप करके बता देते थे। तो मेडिसिन्स में डॉक्टर, हमारे जो फैमिली डॉक्टर हैं, तो उन लोगों उन्होंने हमारा प्रॉब्लम सुना और हम हमसे बात करा कि मतलब आप कैसे हो, आप लोग बहुत ही ज़्यादा उन लोग उन्होंने हमारा केयर किया, उसके लिए मैं बहुत ही उनके लिए थैंक यू. सो उन मैं बेसिकली जो मेडिसिन मैंने यूज़ किया वो था पैरासीटामोल, जिसको आप डोलो बोलते हो, डोलो ले सकते हो। उसके बाद विटामिन सी का जो टैबलेट आता है वो आपको लेना चाहिए। फिर अजिथ्रोमाइसिन एक एंटीबायोटिक आता है, वो दिन में आपको एक बार लेना चाहिए। विटामिन सी आप एक से दो बार ले सकते हो। अगर आपको फ़ीवर आ रहा है तो दिन में चार से पाँच बार आप डोलो खा लोगे तो भी चलेगा, लेकिन आपको फ़ीवर नहीं आना चाहिए, क्योंकि अगर आपको जितना ज़्यादा फ़ीवर आएगा उतना ज़्यादा आपका कोरोना बढ़ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप यूज़ कर सकते हो विटामिन डी का जो कैप्सूल आता है, जो कि आपको वीक में केवल एक बार ही खाना होता है। फिर हमने हिमालय का गिलोय का एक टैबलेट आता है, वो हम सभी ने मेंबर ने दिन में दो दो बार खाना स्टार्ट किया, एक मॉर्निंग में और एक, एक इवनिंग में, ठीक है। तो मेडिसिन्स का मैंने आप लोगों को सब कुछ बता दिया।
उसके बाद हम लोगों ने ये सारा मेडिसिन्स तो चल ही रहा था। उसके बाद फिर हम लोगों ने फ्रेश फ्रूट्स वेजिटेबल सब खा ही रहे थे। उसके बाद सबसे जो इम्पोर्टेंट थिंग था जो कि कोरोना से मैंने सीखा कि अगर आप फिट रहते हो तो कोई भी बीमारी आपको छू नहीं सकती है। तो उस समय मैं फ़िटनेस फ्रीक हूँ मैं तो मैंने योगा करना नहीं छोड़ा। मैं डेली योगा करती थी डेढ़ से दो घंटे तक, चाहे मेरा सांस फूलता था मैं फिर ब्रेक लेती थी, फिर मैं योगा करने आती थी। और ऑक्सीमीटर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आप अपना ऑक्सीजन लेवल दिन में दो से तीन बार ही नापो, ठीक है। चेक करते रहना होता है आपको। अगर आपके फैमिली में फोर्टी अबव कोई हैं, उनको अगर कोरोना हुआ है तो उनका भी नापना आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो क्योंकि अगर आप उनका अगर चेक नहीं करोगे, उनका अगर पल्स कम हो जाएगा तो उनका कोरोना बढ़ सकता है। तो उस समय पे अगर आपको कोरोना अगर होता है तो आपको एक्सरसाइज करना, फिट रहना, योगा करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्योंकि मैं इस प्रॉब्लम से गुज़र चुकी हूँ तो जो भी बात मैं है आप लोगों के सामने बिल्कुल सच पेश करूँगी, क्योंकि I just want everyone should be fit and healthy. तो उसके बाद फोर्टीन डेज़ कंप्लीट हुआ, फोर्टीन डेज़ तक हम सभी ने यही किया। और हाँ, फोर्टीन डेज़ तक हम सभी ने रात को सोते वक्त दूध में हल्दी और गुड़ मिला कर के पीना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि वो हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है। हमारी जो पुरानी जो लेडीज़ थी, पुराने जो एंशिएंट लोग थे, वो उस समय से ही कहते हैं कि रात में जो दूध और हल्दी मिला के पीता है उसे कोई बीमारी छू भी नहीं सकता। तो वो हम लोग कंटिन्यू करते रहे। आफ्टर फोर्टीन डेज़ हम फिर से गए, चेकअप करवाएँ हम लोग, जितने भी मेंबर थे हम सभी ने चेक कराया और फिर से हम सभी का पॉजिटिव आता है, मतलब हम लोगों का कोरोना जो है वो बिल्कुल ठीक नहीं हुआ था। तो फिर मुझे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आने लगा कि यार मैं क्यों नहीं ठीक हो रही हूँ। लोग कहते हैं कि जो मतलब बीस से लेकर के तीस तक के जो लोग होते हैं उन्हें कोरोना होता है तो वो जल्दी ठीक हो जाते हैं, मैं क्यों नहीं ठीक हो रही हूँ। तो मैंने गुस्से में ही सही कॉल लगाया। आपको अगर कोरोना होता है तो आपके मोबाइल पे मैसेजेस आ जाता है मेडिकल टीम का कि आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। तो मैंने उस नंबर पर कांटेक्ट करा। उस नंबर पर कांटेक्ट करने के बाद आ, मेरी बात हुई थी, एक फ़ीमेल डॉक्टर थी, तो उनसे मेरी बात हुई थी। तो उनको मैंने अपने सारे प्रॉब्लम शेयर किया। तो उन्होंने मुझे बताया कि आप बिल्कुल नॉर्मल तरीके से योगा करते रहिए, अच्छा खाते रहिए, आलमंड्स खाते रहिए और उसके बाद जो दवा है मल्टीविटामिन और विटामिन सी वो दो महीने तक लगातार कंटिन्यू करिएगा और फोर्टीन डेज़ अभी और होने दीजिए, फोर्टीन डेज़ तक सेम रेमेडी फॉलो करिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि फोर्टीन डेज़ के बाद आपका कोरोना गायब हो जाएगा। तो आफ्टर ट्वेंटी एट डेज़, मतलब फोर्टीन डेज़ पहले का और फोर्टीन डेज़ फिर से कंप्लीट हो जाने के बाद दूध हल्दी हम लोग सब कुछ फॉलो कर रहे थे, दवा वगैरह सब कुछ ले रहे थे, फिर से हमने चेक कराया। तो फिर से जब हमने चेक कराया तो हम सभी का जो कोरोना है इस बार नेगेटिव आया। तो इस तरीके से था हमारा covid19 का एक्सपीरियंस और जर्नी। और जिस दिन हम ठीक हुए हम लोग बोले हे भगवान थैंक गॉड हम सभी बच गए, सभी ठीक है।
और उधर मेरी बुआ लोग को जो हुआ था, जितने भी रिलेटिव्स लोग आए थे उधर चेक भी अपने घर पर जा कर के कराएँ तो उन लोगों का पॉजिटिव आया था, कुछ का कुछ का निगेटिव आया था। लेकिन एक चीज़ माननी पड़ेगी, बिहार में उतना प्रॉपर केयर नहीं किया जा रहा है, लेकिन यहाँ के मेडिकल स्टाफ जो है वो अगर आप उन पर कांटेक्ट करते हो तो वो श्योरली आपको हेल्प करेंगे, एडवाइस सही देंगे, तो वो आप फॉलो कर सकते हैं। बाकी जो बचा सैनिटाइजेशन का वो इधर नहीं है, तो उसके लिए ठीक है, कोई नहीं। एंड पटना के बाहर जो मेरी बुआ पुणे में रहती हैं और जो दिल्ली में लोग रहते हैं, तो उन लोगों का तो अच्छे तरीके से प्रॉपर केयर किया गया था। उन लोगों को जो मुंबई में मेरे जो एक अंकल रहते हैं उनको बीएमसी से लेकर के गए थे, तो उधर उन लोग का अच्छे तरीके से प्रॉपर केयर किया गया। तो अभी सभी लोग ठीक हैं और सभी अपने काम में अब व्यस्त हैं। सो थैंक्स टू गॉड, हम सभी बच गए, हम सभी अच्छे से हैं। I just pray to God कि जितने भी covid19 के जो पेशेंट्स हैं जल्दी ठीक होकर के अपने घर वापस चले जाएं, डॉक्टर्स अच्छे से रहें और सभी अच्छे से रहें, हमारी कंट्री, हमारी दुनिया, हमारा वर्ल्ड। तो फ्रेंड्स ये था मेरा covid19 का एक्सपीरियंस और जर्नी। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा क्या मतलब मैंने अपना एक्सपीरियंस इस वीडियो में शेयर किया है। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर बजा दीजिएगा। Thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।